Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो 12 जुलाई की आपकी शिफ्ट रहेगी, एग्जाम रहेगा, उसके लिए जो मोस्ट एक्सपेक्टेड रिपीटेड क्वेश्चंस हैं आज हम उनको इस वीडियो में कवर करेंगे। ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे और जो आपके आने वाली शिफ्ट रहेंगी उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। एग्जाम बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे, जिस तरीके के क्वेश्चंस आपके एमटीएस में एग्जाम में पूछे जा रहे हैं उसी तरीके के सेम पैटर्न पर आपके क्वेश्चन ये प्रोवाइड कराए गए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है।
तो हमारा पहला क्वेश्चन है which governor general abolished the sati system in India. तो सती सिस्टम को इंडिया के अंदर अबॉलिश किया गया था, खत्म किया गया था किस गवर्नर जनरल के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक एक गवर्नर जनरल रहेंगे ब्रिटिशर्स के द्वारा, इनके द्वारा सती सिस्टम को इंडिया के अंदर अबॉलिश कर दिया गया था, खत्म कर दिया गया था। Who among the following is the author of Harshacharita? Harshacharita किसकी बुक रहेगी? तो ये किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा बाना भट्ट। बाना भट्ट के द्वारा लिखी गई है। किसके ऊपर लिखी गई है? तो हर्षचरित्र के नाम से आप ध्यान रख सकते हैं कि हर्षवर्धन जो एक रूलर रहेंगे उनकी बायोग्राफी रहेगी, उनके ऊपर बताया गया है इस बुक के अंदर। What is the scientific name of vitamin E? Vitamin E जो होता है उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? विटामिन ई को और किस नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल के नाम से भी विटामिन ई को जाना जा, जाना जाया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। World health day is observed every year on. काफ़ी सारे एग्जाम्स होते हैं जिसमें हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन आपको डेज से रिलेटेड पूछा जाता है। तो वर्ल्ड हेल्थ डे हो जाएगा, कौन सी डेट को होता है? हमारा आंसर हो जाएगा सेवन्थ अप्रैल। हर साल सेवन्थ अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में। डेज की एक सेपरेट वीडियो रहेगी, आपको चैनल पे मिल जाएगी, उसमें 136 के अराउंड डेज जो है वो डिस्कस किए गए हैं। जो भी आपके एग्जाम्स में डेज पूछे जाते हैं वो सब डेज आपको उस वीडियो में प्रोवाइड करा दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Fundamental duties was added by which amendment act? तो फंडामेंटल ड्यूटीज को हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया था। दो होते हैं, एक तो होती है फंडामेंटल राइट्स जो कि हमने अमेरिका से बोरो किया है हमने अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, और फंडामेंटल ड्यूटीज जो होती हैं ये हमने यूएसएसआर रशिया के थ्रू अपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया था। तो फंडामेंटल ड्यूटीज को जो ऐड किया गया था हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में वो कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 के थ्रू। अब फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इससे रिलेटेड और भी कुछ चीज़ें ऐड करी गई थी जो कि आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछी जाती हैं। और क्या चीज़ें रहेंगी जो कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ऐड करी गई हमारे प्रियम्बल में? तीन वर्ड्स होते हैं, उनका आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि क्या ऐड किया गया था।
How many digits are there in GST identification number? तो जीएसटी जो होता है उसका एक नंबर होता है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स इसकी फुल फॉर्म होती है, तो इसका एक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, उसमें टोटल कितनी डिजिट्स होती हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 15। टोटल 15 डिजिट्स होती हैं जीएसटी नंबर में।
अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं SSC MTS का जो आपका एग्जाम चल रहा है 2022 का, उसके लिए एक्सपेक्टेड और रिपीटेड क्वेश्चंस की एक ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है जो कि सिर्फ आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि इसमें थाउजेंड प्लस एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रहेंगे जो आपका एग्जाम चल रहा है उसके लिए। और ये जो सभी क्वेश्चंस होंगे, जिस तरीके के क्वेश्चंस आपके एमटीएस के एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं, जिन टॉपिक सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बन रहे हैं जो एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, उसी टाइप के क्वेश्चंस आपको इस ई बुक में प्रोवाइड कराए गए हैं। तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, गेम चेंजर ये साबित होगी। और इसमें साथ साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन 2021 में जो आपका एग्जाम हुआ था उनको भी इंक्लूड किया गया है, वो भी आपको एंड में इसी बुक में मिलेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपको पेज पे ही रुकना है, वहीं पे आपको फाइल मिलेगी, वो आपको अपने सिस्टम में डाउनलोड कर लेनी है। अगर आप किसी कारण की वजह से फाइल को डाउनलोड नहीं कर पाते तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारे।
Paper currency was first started in India in, तो पेपर करेंसी जो रहेगी इसको सबसे पहले इंडिया के अंदर स्टार्ट किया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1861 में। 1861 में पेपर करेंसी को इंडिया के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था। इससे पहले किस टाइप की करेंसी होती थी? तो इससे पहले कॉइन की करेंसीज होती थी, जो हमारे रूलर्स थे पुराने, उन उस टाइम पे जो कॉइन्स होते थे, अलग अलग डायनेस्टीज के सिम्बल्स होते थे उन पर, तो उस तरीके से पहले जो होती थी वो करेंसीज होती थी। Which country is not a member of SAARC? तो सार्क ऑर्गेनाइजेशन की इनमें से कौन सी कंट्री मेंबर नहीं है? सार्क ऑर्गेनाइजेशन एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन रहती है आपके एग्जाम्स के लिए, तो सार्क के बारे में आपको डिटेल्स पता होनी चाहिए। पहले इनमें से कंट्री देख लेते हैं कि कौन सी कंट्री मेंबर नहीं है, तो हमारा आंसर हो जाएगा म्यांमार। म्यांमार जो है ये कंट्री मेंबर नहीं है सार्क ऑर्गेनाइजेशन की। सार्क की टोटल आठ मेंबर कंट्रीज हैं। कौन कौन सी मेंबर कंट्रीज रहेंगी? तो अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, इसके अलावा मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। ये टोटल आठ आठ मेंबर कंट्रीज हैं सार्क ऑर्गेनाइजेशन की। सार्क की फुल फॉर्म क्या होती है? तो South Asian Association for Regional Cooperation इसकी फुल फॉर्म होती है। आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि चाइना इसका मेंबर कंट्री है या फिर नहीं, तो चाइना भी इसका मेंबर कंट्री नहीं है। इसकी फाउंडिंग ईयर भी आपसे पूछ लिया जाता है, तो 8 दिसंबर 1985 को इसको फाउंड किया गया था ढाका बांग्लादेश के अंदर। ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, National Development Council was established in which year? तो एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल को कब एस्टेब्लिश किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1952 में। 1952 में एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल को एस्टेब्लिश किया गया था।
Who was the founder of Aligarh Muslim University? तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को किसके द्वारा फाउंड किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सैयद अहमद कार, सैयद अहमद खान। तो सर सैयद अहमद खान के ऊपर अभी हाल ही में 2021 में एक बुक भी लॉन्च करी गई थी जो कि हमने पीछे ही डिस्कस करी थी। अगर आपको नाम याद हो पूरी बुक का तो आप कमेंट बॉक्स में उसको ज़रूर टाइप करें। तो सर सैयद अहमद खान के द्वारा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को फाउंड किया गया था। By which article the right to education for children between 6 to 14 years has been considered as a basic right? तो राइट टू एजुकेशन को कौन से आर्टिकल के थ्रू ऐड किया गया था? ये सिंपल ये पूछा जा रहा है आपसे एग्जाम में, जिसमें कि जो बच्चे रहे हैं 6 से 14 साल के बीच में, उनको जो बेसिक एजुकेशन है वो प्रोवाइड कराई जानी कंपलसरी करी गई थी। तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 21 ए। तो आर्टिकल 21 ए के थ्रू राइट टू एजुकेशन को ऐड किया गया था, जिसमें सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों को बेसिक राइट्स है उनका एजुकेशन प्राप्त करना। Who is known as the father of Indian IT industry? Indian IT industry का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एफ सी कोहली। एफ सी कोहली को father of Indian IT industry कहा जाता है। काफ़ी सारे लोग जे आर डी टाटा पे टिक करिए कराते हैं, तो एफ सी कोहली आपका करेक्ट आंसर होगा। एफ सी कोहली आपको ध्यान रखना है। Diego Maradona is a famous football player of which country? तो इनका भी कोरोना के टाइम में ही इनका डेथ हो गई थी, इनका निधन हो गया था, तो इस वजह से ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। काफ़ी ज़्यादा फेमस प्लेयर रहते हैं फुटबॉल के, तो ये कौन सी कंट्री से रिलेटेड थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा अर्जेंटीना। तो अर्जेंटीना कंट्री के एक प्लेयर रहेंगे मैराडोना, जिनका निधन हो गया था कोरोना वायरस के टाइम में 2020 या 2021 में। How many members can be appointed by the president in Rajya Sabha? तो राज्यसभा के अंदर कितने मेंबर्स रहते हैं जो कि प्रेसिडेंट के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं, अपॉइंट किए जाते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा ट्वेल्व। ट्वेल्व होते हैं राज्यसभा में और टू होते हैं लोकसभा में, जो कि प्रेसिडेंट अपॉइंट कर सकते हैं। What is the shortcut key of print preview? तो प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा control plus F two. Control plus F two जो होती है एक शॉर्टकट की होती है प्रिंट प्रीव्यू के लिए, जो हम प्रिंट कर रहे हैं उसको देखने के लिए, एक बार प्रीव्यू करने के लिए कंट्रोल एफ टू जो होता है ये शॉर्टकट की का यूज किया जाता है। Which image is printed on the back side of rupees two thousand note? तो ये क्वेश्चन हमने आपसे पीछे भी एक बार पूछा था कि 2000 का जो नया नोट है उसके बैक साइड में किस चीज़ की इमेज को प्रिंट किया गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा मंगलयान। मंगलयान की इमेज प्रिंट करी गई है 2000 के नोट के पीछे। अब आपको हमको एक ये बताना है कि रानी की वाव जो जगह रहती है उसकी जो इमेज है वो कौन से नोट के पीछे प्रिंट है, ये आप कमेंट बॉक्स में हमको टाइप करके बताएं। Cinnabar is the ore of which element? तो चिनाबर जो है ये किसकी ओर रहेगी? तो ये मरकरी की ओर रहती है, ये आपको पता होगा, एग्जाम्स में अक्सर देखने को मिलता है इस क्वेश्चन को।
Sattriya is the dance form of which state? तो सत्रिया जो एक डांस है, फेमस डांस रहता है, कौन सी स्टेट का डांस है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। असम स्टेट का डांस रहता है Sattriya dance. Java was used for the first time in which year? तो जावा जो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसको पहली बार यूज किया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1995। तो 1995 में जावा जो कि एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसको सबसे पहली बार यूज किया गया था। When was the first election of constituent assembly held? तो पहले इलेक्शन जो हुए थे, जो पहला इलेक्शन हुआ था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, लोकसभा का, वो कब हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1946। तो 1946 में सबसे पहली बार इलेक्शन कंडक्ट किए गए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए। Maharaja Ranjit Singh trophy is associated with which sport? तो महाराणा तो महाराजा रंजीत सिंह ट्रॉफी जो है ये कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड होती है, एसोसिएटेड होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्रिकेट। तो क्रिकेट जो स्पोर्ट रहेगा वो रिलेटेड होता, तो क्रिकेट जो स्पोर्ट रहेगा उससे रिलेटेड होती है Maharana Ranjit Singh trophy. Who is the author of the book Citizen Delhi My Times My Life? तो Citizen Delhi My Times My Life जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शीला दीक्षित। तो शीला दीक्षित रहेंगी जिनके द्वारा बुक को लिखा गया है, ये दिल्ली से ही रिलेटेड रहेंगी, जिसकी बुक का टाइटल रहेगा Citizen Delhi My Times My Life. Which acid is called oil of vitriol? तो ऑयल ऑफ विट्रॉल के नाम से कौन से एसिड को जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड को ऑयल ऑफ विट्रॉल के नाम से भी जाना जाता है। Rajiv Gandhi Khel Ratna award it was started in which year? तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को स्टार्ट किया गया था, शुरू किया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1991 में और 1992 में। तो 1991 1992 में पहली बार दिया गया था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड को। किस किसको दिया गया था सबसे पहला अवार्ड? तो हमारे इंडिया के चेस प्लेयर रहते हैं विश्वनाथ आनंद, तो उनको सम्मानित किया गया था सबसे पहले राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से। Which planet is called the yellow planet? तो कौन सा प्लेनेट है जिसको कि येलो प्लेनेट के नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जुपिटर। तो दुनिया तो कौन तो जुपिटर जो रहेगा ये प्लेनेट रहेगा जिसको कि येलो प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है। The doctrine of lapse was introduced by whom? तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी को लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स को, और इनको फादर ऑफ इंडियन रेलवेज के नाम से भी जाना जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए।
Saga Dawa festival is celebrated in which state? तो सागा दवा फेस्टिवल भी एक इंडिया का इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होता है, काफ़ी फेमस फेस्टिवल होता है। तो ये कौन सी स्टेट का रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम स्टेट का एक फेस्टिवल है Saga Dawa festival. Kalbelia dance was added to UNESCO world heritage site. तो कलबेलिया डांस रहेगा, इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड किया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2010। 2010 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल कर लिया गया था कलबेलिया डांस को। Who was the first female pilot of Indian Navy? तो यहाँ पे आपसे इंडियन नेवी का पूछा गया है, आपको ध्यान रखना है नेवी की बात हुई है, एयरफोर्स की बात नहीं हुई है। तो इंडियन नेवी की पहली फीमेल पायलट कौन थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा शिवांगी सिंह। शिवांगी सिंह पहली फीमेल पायलट रहेंगी इंडियन नेवी की। Which instrument is used to measure the intensity of earthquake? तो अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को नापने के लिए किस, किस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रिचर स्केल। रिचर स्केल का यूज किया जाता है इंटेंसिटी को नापने के लिए अर्थक्वेक की। Which of the following hormone is produced by heart? तो हार्ट के द्वारा कौन सा हार्मोन रहेगा जो कि प्रोड्यूस किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो हमारा आंसर है एट्रियल नेट्यूरेटिक, नेट्यूरेटिक हार्मोन, जिसको कि ए एन पी भी बोला जाता है, और ब्रेन नेट्यूरेटिक पेप्टाइड। तो ये दो हार्मोन रहेंगे जिनको कि रिलीज किया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है हमारे हार्ट के द्वारा, और ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। Lotus temple in Delhi was designed by, तो तो दिल्ली में जो लोटस टेम्पल लोकेटेड है उसको किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फरीबोर्ज सहबा। फरीबोर्ज सहबा के द्वारा डिजाइन किया गया है, डेवलप किया गया था दिल्ली के लोटस टेम्पल को। Silent Valley National Park is located in which state of India? Silent Valley National Park कहाँ पे लोकेटेड है? बेसिक क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि एक सेपरेट वीडियो है हमारी जिसमें 106 के अराउंड आपको नेशनल पार्क्स मिलेंगे, सारे इंडिया के नेशनल पार्क कवर कराए जा चुके हैं। तो उसमें बताया गया है साइलेंट वैली नेशनल पार्क रहेगा आपका केरला स्टेट में। Who was the founder of the newspaper और मैगजीन मूक नायक? मूक नायक जो एक मैगजीन है या न्यूज़पेपर रहेगा, इसको किसके द्वारा फाउंड किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar के द्वारा फाउंड किया गया था, लॉन्च किया गया था न्यूज़पेपर या मैगजीन मूक नायक को। The dash amendment act 1990 led to the creation of a S C S T commission. तो कौन सा अमेंडमेंट एक्ट रहेगा 1990 का जिसके द्वारा S C S T commission को क्रिएट किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा sixty fifth amendment act of 1990। इसके द्वारा S C S T commission को लाया गया था, क्रिएट किया गया था।
When is the Vijay Diwas celebrated? Vijay Diwas कौन से दिन को सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 16 दिसंबर। 16 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है विजय दिवस के रूप में। Who among the following Mughal emperor banned dance and music during his reign? तो कौन सा मुगल एम्परर रहेगा, शासन रहेगा जिसके शास-, शासन रहेगा जिसके द्वारा डांस और म्यूजिक को बैन कर दिया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा औरंगजेब। औरंगजेब के द्वारा, औरंगजेब के द्वारा बैन कर दिया गया था डांस और म्यूजिक को। Where is Kudremukha mountain ranges situated? Kudremukha mountain ranges कहाँ पे सिचुएटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका स्टेट में लोकेटेड रहेगा Kudremukha mountain ranges. In which among the following state Kamakhya temple is situated? Kamakhya temple कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। असम स्टेट में लोकेटेड है कामाख्या टेम्पल। टेम्पल्स की भी सेपरेट वीडियो है, आपको चैनल पे मिल जाएगी। जितने भी टॉपिक्स होते हैं हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे मिलेगी। आप चैनल पे जाके हर एक टॉपिक को डिटेल में देख सकते हैं। Which amendment act reduced the voting age from 21 years to 18 years for the Lok Sabha and state legislative assembly elections? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एग्जाम्स के लिए, कौन सा अमेंडमेंट एक्ट रहेगा जिसके द्वारा वोटिंग एज को 21 साल से घटा के 18 साल कर दिया गया था लोकसभा और लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस के लिए। तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1989। तो सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट जो है 1989 का, इसके द्वारा 21 ईयर से घटा के 18 साल एज कर दी गई थी, वोटिंग एज कर दी गई थी लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस के लिए। तो ये आपको पता होना चाहिए। Organisation of village panchayats is related to, तो विलेज पंचायत ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड जो एक आर्टिकल रहेगा जिसके द्वारा इसको ऐड किया गया था वो कौन सा आर्टिकल है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 40। तो आर्टिकल 40 रिलेटेड होता है ऑर्गेनाइजेशन से विलेज पंचायत को। Who is the writer of book Untouchable? Untouchable जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मुल्क राज आनंद। मुल्क राज आनंद रहेंगे जिनके द्वारा बुक को लिखा गया है, जिसका टाइटल रहेगा अनटचेबल। इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के लिए। Panchayati Raj was first introduced from which state in India? तो आपको सबसे पहले पूछा जाता है कि पंचायती राज कौन से साल में इंट्रोड्यूस किया गया, तो आपका आंसर हो जाएगा 1959 में। कौन सी स्टेट से किया गया था? तो आपका आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट में सबसे पहले 1959 में पंचायती राज सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया था। Gol Gumbaz is located in which state of India? Gol Gumbaz India की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है Gol Gumbaz.
Who is the inventor और discoverer of polio vaccine? तो पोलियो वैक्सीन जो होती है उसकी खोज, इन्वेंशन किसके द्वारा करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा जोनस साल्क। जोनस साल्क रहेंगे जिनके द्वारा खोज करी गई थी, इन्वेंशन करी गई थी पोलियो वैक्सीन की। Who is known as the father of missile programme? तो फादर ऑफ मिसाइल प्रोग्राम के नाम से किसको जाना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम को फादर ऑफ मिसाइल प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे विक्रम साराभाई पूछे जाएं तो ये फाउंडर रहेंगे इसरो के, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के फाउंडर हैं Vikram Sarabhai. Muslim League was established in which year? तो मुस्लिम लीग को कौन से साल में स्टैब्लिश किया गया था? तो आपका आंसर हो जाएगा 1906। कहां पे स्टैब्लिश किया गया था? तो बांग्लादेश के अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया था, आपको ध्यान रखना है। Who was the first Muslim president of Indian National Congress? तो 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस को स्टैब्लिश किया गया था ए ओ ह्यूम के द्वारा, जिसके पहले प्रेसिडेंट थे उमेश चंद्र बनर्जी और पहले इसके मुस्लिम प्रेसिडेंट थे Badruddin Tyabji. Where is the headquarter of International Labour Organization ILO located? International Labour Organization का हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जिनेवा, स्विट्जरलैंड। जिनेवा जो जगह है स्विट्जरलैंड में, यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर लोकेटेड हैं। Who is the writer of the book Kabuliwala? Kabuliwala जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर रहेंगे जिनके द्वारा बुक को लिखा गया है काबुली वाला, और इनको जो, इनकी जो सबसे फेमस बुक रहेगी वो रहेगी गीतांजलि, जिनके जिसके लिए इनको अवार्ड से सम्मानित भी किया गया था। तो गीतांजलि बुक के लिए ही नोबेल प्राइज मिला था रविंद्रनाथ टैगोर को, और इनकी ही बुक रहेगी काबुली वाला भी, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने अभी तक हमारी बाकी ई बुक्स को नहीं देखा है, बाय नहीं किया है, तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टोटल चार ई बुक्स हैं हमारी, आप उनको बाय कर सकते हैं, आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी। धन्यवाद दोस्तों।